आइए सुनते हैं मुंशी प्रेमचंद जी की लिखी हुई एक कहानी, Kaushal, मेरी यानी कि प्रशांत की आवाज़ में। पंडित बालक राम शास्त्री की धर्मपत्नी माया को बहुत दिनों से एक हार की लालसा थी और वह सैकड़ों ही बार पंडित जी से उसके लिए आग्रह कर चुकी थी। किंतु पंडित जी कोई ना कोई बहाना ही बनाते रहते थे। यह तो साफ़ साफ़ कहते नहीं थे कि मेरे पास में पैसे नहीं हैं। अब इससे उनके पराक्रम पर बट्टा जो लग जाता था, तर्कनाओं की शरण लिया करते थे। गहनों से कोई लाभ नहीं है भाई। अब एक तो धातु अच्छी नहीं मिलती है, उस पर सुनार जो है वो रुपये का आठाने कर देता है। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि घर में गहने रखना और चोरों को न्योता देना है। घड़ी भर श्रृंगार के लिए इतनी विपत्ति क्यों सर पर लेना? अरे ये तो मूर्खों का काम है भाई। बेचारी माया तर्कशास्त्र नहीं पढ़ी थी। इन युक्तियों के सामने वह निरुत्तर हो जाती थी। पड़ोसिनों को देख देख कर उसका भी जी ललचाया करता था, पर अपना दुख किससे कहे? यदि पंडित जी ज़्यादा मेहनत करने के योग्य होते तो यह मुश्किल काम आसान हो जाता, पर वे बड़े ही आलसी जीव थे। अधिकांश समय भोजन और विश्राम में व्यतीत किया करते थे। पत्नी जी की कड़वी बातें सुनना तो उन्हें मंजूर था, लेकिन निद्रा की मात्रा में कमी नहीं कर सकते थे। एक दिन पंडित जी पाठशाला से आए तो देखा कि माया के गले में सोने का हार विराजमान है। हार की चमक से उसकी मुख ज्योति चमक उठी थी। उन्होंने उसे कभी भी इतना सुंदर नहीं समझा था। पूछ बैठे, अरे भाई, ये हार किसका है? माया बोली, पड़ोस में जो बाबूजी रहते हैं ना, उनकी स्त्री का है। आज उनसे मैं मिलने गई थी तो यह हार दिखा, मुझे बहुत पसंद आ गया, तो मैं तुम्हें दिखाने के लिए ले आई। बस ऐसा ही हार मुझे बनवा दो ना। अरे दूसरे की चीज़ को तुम नाहा की मांग करके ले आई हो, कहीं चोरी ना हो जाए, हैं? नहीं तो फिर हमें नया हार बनवाना पड़ेगा भाई, ऊपर से बदनामी अलग होगी। माया, मैं तो ऐसा ही हार लूँगी, बीस तोले का है। पंडित, अरे फिर वही जिद। माया, जब सभी पहनती हैं तो मैं क्यों ना पहनूं? पंडित, अरे भाई जब सब कुएँ में जाकर के गिरेंगी तो क्या तुम भी कुएँ में जाकर के गिर पड़ोगी? अरे सोचो तो।
इस वक्त इस हार को बनवाने में कम से कम छह सौ रुपया लगेगा और अगर एक रुपया प्रति सैकड़ा भी ब्याज रख लिया जाए तो पाँच साल में छह सौ के लगभग एक हज़ार रुपया हो जाएँगे। लेकिन पाँच साल में तुम्हारा हार मुश्किल से तीन सौ रुपया का ही बचेगा। इतना बड़ा नुकसान उठा करके हार पहनने में क्या सुख है बताओ? देखो, चुपचाप जाकर के यह हार वापस कर दो, खाना खाओ और आराम से पड़ी रहो। यह कहते हुए पंडित जी बाहर चले गए। रात को एकाएक माया ने शोर मचा करके कहा, चोर चोर, घर में चोर है, मुझे घसीटे लिए जाता है। पंडित जी हकबका करके उठ बैठे और बोले, कहाँ है कहाँ है? अरे दौड़ो दौड़ो। माया, मेरी कोठरी में गया है, मैंने उसकी परछाई देखी है। पंडित, अरे भैया लालटेन लेकर के आओ, मेरी लकड़ी उठा करके लाना। माया, मुझसे तो मारे डर के उठा भी नहीं जाता। कई आदमी बाहर से बोले, कहाँ है पंडित जी? कोई सेंध पड़ गई है का? माया, नहीं नहीं, खपरेल पर से उतरे हैं। मेरी नींद खुली तो कोई मेरे ऊपर झुका हुआ था। हाय राम, यह तो हार ही ले गया। पहने पहने ही सो गई थी, मोए ने गले से निकाल लिया। हे भगवान। अरे तुमने हार उतार के वापस क्यों नहीं कर दिया था? माया, मैं क्या जानती थी कि आज ही यह मुसीबत आ पड़ेगी। हे भगवान। पंडित, अरे अब हाय हाय करने से क्या होगा? अपने कर्मों को रो बैठ करके। इसीलिए कहा करता था कि सब घड़ी बराबर नहीं होती है, न जाने कब कहाँ क्या हो जाए। अब आई समझ में बात? देखो, और कुछ तो नहीं ले गया? पड़ोसी लालटेन लेकर के आ पहुँचे। घर में कोना कोना देखा, छत पर चढ़ करके देखा, अगवाड़े पिछवाड़े देखा, शौचगृह में झांका, कहीं चोर का पता न था। एक पड़ोसी, है तो भैया किसी जानकार आदमी का काम लगता है। दूसरा पड़ोसी, बिना घर के भेदिए के घर में चोरी होती नहीं है। और और कुछ तो नहीं ले गया? और कुछ तो नहीं ले गया। बर्तन तो सब ठीक हैं, संदूक भी बंद पड़े हुए हैं। निगोड़े को ले जाना था तो मेरी चीज़ें ले जाता, पराई चीज़ क्यों ले गया? भगवान, अब मैं क्या मुँह दिखाऊँगी? पंडित, अब मिल गया तुमको गहने का मज़ा, है? बड़ी आई थी हार वाली। माया, हे भगवान, यह अपजस बदा था हमको। पंडित, अरे कितना समझा समझा करके हार गए थे, पर तुम मानती नहीं हो।
है, बात की बात में छह सौ रुपया निकल गया। अब देखो कि भगवान कैसे लाज रखते हैं। माया, अब आगे मेरे घर का एक एक तिनका चुन करके ले जाते तो मुझे इतना दुख नहीं होता। अभी बेचारी ने नया ही बनवाया था। पंडित, अरे खूब मालूम है, बीस तोले का था। है। माया, बीस ही तोले का तो कहती थी वो। पंडित, बधिया बैठ गई है और का है। माया, कह दूँगी कि घर में चोरी हो गई, क्या जान लेंगी? अब उनके लिए कोई चोरी थोड़े ही करने को जाएगा। पंडित, अरे तुम्हारे घर से चीज़ गई है, तुमको देना पड़ेगा। तुम्हें इससे क्या प्रयोजन है कि चोर लेकर के गए कि तुमने उठा करके बेच डाला, है? माया तो इतने रुपए कहाँ से आएँगे? पंडित, अरे अब कहीं ना कहीं से तो आएँगे ही, नहीं तो लाज कैसे बचेगी? मगर तुमने बड़ी भूल करी है। माया, भगवान से मंगनी की चीज़ भी ना देखी गई। मुझे काल ने घेरा था, नहीं तो घड़ी भर गले में डाल लेने से ऐसा कौन सा सुख मिल गया था। हूँ, मैं ही अभागिनी हूँ। पंडित, अब पछताने से और अपने आप को कोसने से क्या फ़ायदा है? चुप होकर के बैठ जाओ। पड़ोसन से कह देना कि घबराना नहीं। तुम्हारी चीज़ जब तक हम लौटा ना देंगे, तब तक हम चैन की सांस नहीं लेंगे। पंडित बालक राम को अब नित्य ही चिंता रहने लगी थी कि किसी तरह से बस हार बन जाए। वैसे तो अगर वो पलट जाते तो पड़ोसिन को संतोष करना ही पड़ता। अब ब्राह्मण से कौन पंगा लेता है? लेकिन पंडित जी ब्राह्मणत्व के गौरव को इतने सस्ते दामों में बेचना नहीं चाहते थे। आलस्य को छोड़ करके धनोपार्जन में दत्तचित्त हो गए। छह महीने तक उन्होंने दिन को दिन और रात को रात नहीं जाना। दोपहर को सोना छोड़ दिया था और रात को भी बहुत देर तक जागते रहते थे। पहले केवल एक पाठशाला में पढ़ाया करते थे। इसके सिवा वह ब्राह्मण के लिए खुले हुए 101 व्यवसायों में वह सभी को निंदनीय समझते थे। पर अब पाठशाला से आकर के संध्या समय एक जगह भागवत की कथा कहने को चले जाते थे। वहाँ से लौट करके ग्यारह बारह बजे तक जन्म कुंडलियाँ और वर्षफल आदि बनाया करते थे। प्रातःकाल मंदिर में दुर्गा जी का पाठ करते थे। माया, पंडित जी का अध्यवसाय देख देख करके कभी कभी पछताती थी कि कहाँ से मैंने यह विपत्ति अपने सर पर ले ली। कहीं बीमार न पड़ जाएँ तो लेने के देने पड़ जाएँगे। उनका शरीर भी कमज़ोर होते हुए देख रही थी। यहाँ तक कि इसी तरह पाँच महीने गुजर गए थे। एक दिन शाम के समय वह दियाबत्ती करने को जा रही थी कि पंडित जी आए और जेब से एक पुड़िया निकाल करके उसके सामने फेंक दी और बोले, ला, आज तुम्हारे ऋण से मैं मुक्त हो गया हूँ। माया ने पुड़िया खोल करके देखी तो उसमें सोने का हार था। उसकी चमक दमक, उसकी सुंदर बनावट देख करके उसके अंतस्थल में गुदगुदी सी होने लगी। मुख पर आनंद की आभा दौड़ गई। उसने कातर नेत्रों से देख करके पूछा, खुश होकर के दे रहे हो या नाराज़ होकर दे रहे हो? पंडित, क्या फ़र्क पड़ता है? ऋण तो चुकाना ही पड़ेगा ना, चाहे खुशी से या फिर ना खुशी से। माया, अरे नहीं, यह ऋण नहीं है। पंडित, और क्या है ये? चलो ठीक है, बदला ही सही। माया, अरे ये बदला भी नहीं है। पंडित तो है क्या? माया, तुम्हारी निशानी है। पंडित तो क्या ऋण के लिए कोई दूसरा हार बनवाओगी? माया, नहीं नहीं, वह हार चोरी नहीं गया था। मैंने ऐसी झूठा मूठा शोर मचा दिया था। पंडित, सच? माया, हाँ, सच कहती हूँ। पंडित, मेरी कसम खा के बोल। माया, तुम्हारे चरण छू करके कहती हूँ। पंडित तो तुमने मुझसे यह कौशल किया था? माया हाँ। पंडित, तुम्हें मालूम है कि तुम्हारे कौशल का मुझे क्या मूल्य देना पड़ा है? माया, क्या छह सौ रुपये से ऊपर था? पंडित, अरे बहुत ऊपर। इसके लिए मुझे अपने आत्म स्वातंत्र का बलिदान देना पड़ा है। तो यह थी मुंशी प्रेमचंद जी की लिखी हुई कहानी Kaushal. पंडित जी को खाने में और सोने में मज़ा आता है और अक्सर ब्राह्मणों को ऐसा स्टीरियोटाइप कर दिया जाता है। हालाँकि ऐसा नहीं होता है, बहुत लोग बहुत हार्ड वर्किंग भी होते हैं। ऐसा नहीं है कि सभी सिर्फ़ खा रहे हैं और सो रहे हैं। तो ये एक स्टीरियोटाइप है। लेकिन ठीक है, पंडित जी को यही पसंद था, वो खाते थे और सोते थे और संतुष्ट रहते थे। संतुष्टि के जीवन में ही उनको परम सुख की प्राप्ति होती थी। दूसरी तरफ़ पत्नी जी हैं जो कि पड़ोसियों की चीज़ें देख देख करके कुड़ती रहती थी। उनका मन करता था कि उनके पास में भी ये सब चीज़ें हों। और लगभग लगभग ऐसी मानसिकता बहुत कॉमन है। अक्सर जो स्त्रियाँ होती हैं, वो दूसरे स्त्रियों को जो देखती हैं अच्छा अच्छा पहने हुए तो उनका भी मन करता है कि वो भी उनके पास में ऐसा कुछ हो। फिर वो अपने पति को कोसने लगती हैं कि तुम मुझे क्यों नहीं ला के देते हो या तुम ऐसा क्यों नहीं करते हो। और आजकल तो अब ये नए सोशल मीडिया का ज़माना है तो उसमें इंस्टाग्राम पे किसी ने कुछ पोस्ट कर दिया, भले उसने मिंत्रा से ऐसे ही ऑर्डर किया हो और पहन के वापस कर दिया हो, या फिर ऐसे ही कहीं सड़क से खरीद करके उसको ज़ारा और पता नहीं क्या क्या कह दिया हो। लेकिन वो फिर अपने पति की जान खाने लगती हैं कि अरे, वो तो देखो क्या क्या कपड़े पहन रही है क्या क्या चीज़ें हैं उसके पास में। तो ये जो दिखावे का जो एक वो है, उस चक्कर में पहले लोग पड़ोसियों के ज़रिए पढ़ते थे, आजकल तो खैर सोशल मीडिया तो हर घर में घुसा हुआ है। तो सोशल मीडिया का एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है कि लोग अपनी ज़िंदगी इतनी अच्छी दिखाते हैं जितनी अच्छी होती नहीं है। और उनको तो खुद तो पता होता है कि उनकी ज़िंदगी इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन देखने वालों को लगता है कि अरे बाप रे बाप, इनकी तो क्या लाइफ है। कितने रिच हैं, कितना घूम रहे हैं, कितना क्या कर रहे हैं। हालाँकि जो लोग फ़ोटो डाल रहे होते हैं, वो फ़ोटो जो है वो एक सेकंड से भी कम समय में ली जाती है और जो ज़िंदगी है वो चौबीसों घंटे चलती रहती है। दिखावे की दुनिया है और दिखावे से थोड़ा बचना चाहिए। इसमें हालाँकि उन्होंने अपने आलसी पति को ज़रूर काम पे लगा दिया, एक बहाना करके, एक Kaushal करके, और बाद में उन्होंने ये राज खोल भी दिया। तो हर एक आदमी में ये कैपेसिटी भी होती है कि वो बहुत ज़्यादा हार्डवर्क कर सकता है, बहुत कुछ अचीव कर सकता है, अगर मोटिवेशन हो तो। इसमें पंडित जी को मोटिवेशन मिल गया तो उन्होंने बहुत बड़ा एक पहाड़ तोड़ डाला। लेकिन बाद में वो बड़े दुखी हुए, क्योंकि इसके लिए उन्हें अपनी स्वतंत्रता की बलि चढ़ानी पड़ी, जो कि उन्हें बहुत ही दुखदाई था। बहुत अच्छी कहानी थी। सुनाने में बहुत मज़ा आया। अगर आपको सुनने में अच्छी लगती है तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो and thank you for listening.